हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सब? तो भैया Thermodynamics का नेक्स्ट लेक्चर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। लास्ट क्लास में आप ये मानो कि हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन पढ़े थे ΔH और ΔE के। हमने रिलेशन पढ़ा कि किसी केमिकल रिएक्शन में ΔH और ΔE का कौन सा रिलेशन आपको काम में लेना है, केमिकल रिएक्शन में वर्क डन हम कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं, ये भी हमने देखा। सीपीसीवी का क्या रिलेशन होता है, मोलर के लिए क्या होता है, नॉन मोलर के लिए क्या होता है। इसके अलावा जो ΔH और ΔE का रिलेशन किसी आइडियल गैस के लिए क्या होता है, किसी रियल गैस के लिए रिलेशन क्या होता है, ये सारे रिलेशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आप जो पीछे की हिस्ट्री उठा के देख लेना, नीट में बहुत बार इन सारे टॉपिक से जो है ना, मतलब आप ये मान के चलो ΔH और ΔE के जो रिलेशन है ना, नीट में पता नहीं इनसे कितनी बार क्वेश्चन आए हैं। ये एक ही छोटा सा टॉपिक है, delta H equal to delta E plus P delta V, छोटा सा टॉपिक है, लेकिन इससे नीट से आप ये मान के चलो अब तक जो है वो कम से कम चार पांच बार क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है। ठीक है, तो आगे के लिए भी ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। हालांकि इसी साल जो है वो नीट में ΔH और ΔE का रिलेशन डायरेक्टली पूछा गया था, लेकिन फिर भी ध्यान में रखना है क्योंकि नीट में कुछ भी आ सकता है, है ना। और ऐसा नहीं है कि भाई जो पिछली साल आया वो दोबारा नहीं आ सकता, क्योंकि जेई से इसका मामला बिल्कुल अलग है। अब आज की जो क्लास है ना, आप ये मानो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। ठीक है, कि आज की क्लास, क्योंकि जो टॉपिक हम पढ़ेंगे वो केवल एक क्लास में कंप्लीट नहीं होगा, तो आज की और जो नेक्स्ट क्लास इसके बाद में होगी, ये दोनों क्लासें यूं मान के चलो कि पूरे चैप्टर का 60% पोर्शन यहीं से कवर होगा। और आपको जब भी थर्मो रिवाइज करना हो, बस ये दो क्लासें आप रिवाइज करके जो है वो चले जाओ, आपकी थर्मो जो है वो ज्यादातर पोर्शन थर्मो का, यूं कहो कि जहां से न्यूमेरिकल्स बनते हैं, तो ज्यादातर पोर्शन ये जो है वो क्या हो जाएगा, यहां पर कवर हो जाएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं, आओ जरा कि टॉपिक है क्या, calculation, calculation of delta E, delta H, Q and W, ठीक है, Q and W for different, different process. ठीक है, देखो जी, ये तो हमारा टॉपिक है कि हम क्या करेंगे, अलग-अलग प्रोसेस के लिए इन सब की वैल्यू जो है वो हमें कैलकुलेट करनी है। ठीक है, अब प्रोसेस जो है वो हमारे पास कितने हो गए, प्रोसेस जो है पांच हो गए। प्रोसेस का मतलब तरीका, रास्ता, जरिया, मीडियम, जिसके थ्रू हम सिस्टम की स्टेट को क्या करते हैं, बदलते हैं। ठीक, तो प्रोसेस हमारे पास पांच, और पांचों प्रोसेस दो दो तरीके से हो सकते हैं, या तो रिवर्सिबली या फिर होंगे इरिवर्सिबली। दो दो तरीके से हो सकते हैं, पॉसिबल है कि या तो कोई भी प्रोसेस बहुत ही स्लोली होगा या फिर कोई भी प्रोसेस बहुत ही ज्यादा तेजी से होगा, है ना। हाँ, साइक्लिक प्रोसेस में हम इसकी बात नहीं करेंगे क्योंकि साइक्लिक प्रोसेस में तो इनिशियल फाइनल स्टेट सेम होती है। तो आप ये देखना कि ओवरऑल हमारे पास ऑलमोस्ट दस तरीके के अलग-अलग क्या है भाई, पाथ है, प्रोसेस है, जिनमें हमें इन सब की वैल्यूज कैलकुलेट करनी है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं भैया जी आइसोकोरिक से, है ना। First for Isochoric process, isochoric process. देखिएगा कि मेरे भाई Isochoric process जो होता है इसमें आपको पता है कि वॉल्यूम क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा, डीवी की वैल्यू जीरो होगी, डेल्टा वी की वैल्यू जीरो होगी। ये तो जीरो होनी चाहिए क्योंकि वॉल्यूम कांस्टेंट है, डीवी डेल्टा वी तो अपने आप जीरो होंगे। फिर इसके बाद में देखो जरा कि बात ऐसी है कि W is equal to आपने कहा माइनस पी एक्सटर्नल और ये डीवी, ठीक है, या यूं कहो कि अगर डेल्टा वी भी होगा तो भी क्या फर्क पड़ने वाला है, क्योंकि डीवी तो जीरो है और भैया डीवी जीरो है तो ये वाली टर्म ऑलरेडी जीरो हो चुकी है, तो W की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो आएगी। क्योंकि भाई मैंने कहा कि जो मैकेनिकल वर्क होता है ना वो किसके कारण होता है, वो चेंज इन वॉल्यूम के कारण होता है कि वॉल्यूम चेंज होगा तो मैकेनिकल वर्क होगा, और मेरे भाई वॉल्यूम तो चेंज हुआ ही नहीं ना, और वॉल्यूम चेंज नहीं हुआ तो वर्क कहां से होगा, नहीं होगा ना। तो अब आप देखो कि Isochoric चाहे रिवर्सिबल प्रोसेस हो चाहे इरिवर्सिबल प्रोसेस हो, है ना, this is for reversible, reversible and irreversible both, ठीक है, ये दोनों के लिए लागू होता है, रिवर्सिबल के लिए भी लागू होता है और इरिवर्सिबल के लिए भी लागू होता है, दोनों प्रोसेस के लिए ये चीज अप्लीकेबल है। I hope मेरी बात आपके समझ में आ गई होगी। तो ये तो है W इक्वल टू जीरो, पहली बात आ गई। फिर हमें बाकी सारी चीज भी कैलकुलेट करनी है, डेल्टा ई डेल्टा एच। तो भाई सीधी सी बात, Isochoric process है तो हम किसी गैस के लिए डेल्टा ई की वैल्यू हो जाएगी N C V delta T, delta H की वैल्यू हो जाएगी N C P delta T. क्या भाई कोई बात नहीं, Isochoric process है तो है, आपके पास सीवी की वैल्यू होगी, नंबर ऑफ मोल गिवन हो गए, डेल्टा टी हम कैलकुलेट कर लेंगे, या तो होगा क्वेश्चन में तो डेल्टा ई और ΔH भी आ जाएगा। फिर हम फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics लगाते हैं, तो फर्स्ट लॉ आपको कहता है डेल्टा ई इक्वल टू क्या होता है, क्यू प्लस डब्ल्यू होता है, और Isochoric process में W की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, तो डेल्टा ई की वैल्यू जो है वो किसके इक्वल आ जाएगी, क्यू वी के इक्वल आ जाएगी। ये पहले ही बात हम कर चुके हैं, फर्स्ट लॉ जब करवाया था तो एक एक प्रोसेस के लिए हमने ये सारे रिलेशन बना लिए थे। तो भैया हम ये बोलेंगे कि heat given to system will be equal to change in internal energy. और ये लाइन मैंने पता नहीं कितनी बार बोली है और पता नहीं मैं कितनी बार बोलने वाला हूं, क्योंकि भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। मैं वापस से बोलूंगा, बोलूंगा तो बोलूंगा, बोलूंगा मतलब बोलूंगा। देखो जरा कि मैं ये बोलूंगा heat given to system at constant volume, ठीक है, ये इक्वल होगा किसके, will be equal to equal to change in internal energy, ठीक है, ये जो है वो चेंज इन, हाँ, heat given to system at constant volume will be equal to change in internal energy. तो भैया this is all about isochoric process. एक छोटा सा पॉइंट और यहां पर पढ़ लेते हैं भैया, कर्व। देखो जी, एक बहुत ही जरूरी पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, इसको मैं अलग से हाईलाइट करके लिखूंगा कि भाई वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, ध्यान में रखना। फॉर एनी process, किसी भी process के लिए, इन एनी process, है ना, ये कोई जरूरी नहीं है आइसोकोरिक हो, आइसोथर्मल, आइसोबैरिक, किसी भी process के लिए लगेगा, in any process, in any process, ठीक है। Area under the PV curve, PV curve will be work done, will be work done या will be work, ठीक है। भैया जी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पीवी ग्राफ का जो एरिया होगा ना, वही क्या होगा, वर्क होगा, है ना, बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और इसको हम साइक्लिक में तो ये मान के चलो कि जो साइक्लिक process होगा उसकी तो ये जान है, ठीक है। साइक्लिक process में तो जब भी हम वर्क कैलकुलेट करेंगे तो वो तो एरिया से ही करेंगे, और बाकी किसी भी process के लिए ध्यान में रखना area under the PV curve, जो पीवी ग्राफ का एरिया होगा ना वही क्या होगा मेरे भाई, वर्क डन होगा। क्लियर है बात? अब आओ उधर कि भाई किसी भी process के लिए आपने ये लिखा, हम्म, अब जैसे आइसोकोरिक के लिए ही हम बात कर लेते हैं कि ये वॉल्यूम है, ये प्रेशर है, ठीक है। अब आइसोकोरिक के लिए हम हीटिंग और कूलिंग वर्ड काम में लेते हैं, इसके लिए कंप्रेशन और एक्सपेंशन वर्ड तो काम में लेते नहीं है, कूलिंग और हीटिंग वर्ड काम में लेते हैं। तो मान लो कोई भी Isochoric process है, अब Isochoric process है तो वॉल्यूम जो है वो इसके अलोंग, वाई एक्सिस के अलोंग जो है वो आप देखोगे कि क्या आएगी, एक तरीके से पैरेलल लाइन आएगी, है ना। और इस पॉइंट पर आप देख रहे हो वॉल्यूम क्या है, कांस्टेंट, यही Isochoric process है। मान लो process आया ए से बी, ठीक है, इस तरीके से आया, और ध्यान से देखो जरा कि भाई मुझे बताओ एरिया कितना आएगा, यहां पर एरिया आएगा जीरो, और एरिया जीरो है तो W is equal to zero, चाहे आइसोकोरिक हीटिंग हो चाहे आइसोकोरिक कूलिंग हो, एरिया जीरो है, वर्क डन जीरो है, और होना भी चाहिए था मेरे भाई, क्योंकि हमें पता है कि आइसोकोरिक में कोई वॉल्यूम चेंज नहीं आएगा, और जो भी मैकेनिकल वर्क होता है वो तो वॉल्यूम चेंज के कारण ही आता है ना, ठीक है। तो भैया this is all about isochoric process, हमने सारी वैल्यूज कैलकुलेट कर ली इसके लिए, ठीक है। क्वेश्चन कैसे आता है उसकी बात हम बाद में करेंगे, पहले एक बार हम वैल्यूज कैलकुलेट कर लेते हैं। सेकंड जो पॉइंट है ना वो है भैया Isobaric process. देखिएगा फॉर Isobaric process, इसमें से आप ये मानो कि हम हर एक process के लिए डेल्टा ई, ΔH, W, है ना, ये सारी वैल्यूज कैलकुलेट करने वाले हैं। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है ना वो आइसोकोरिक और आइसोबेरिक नहीं है, है ना। सबसे ज्यादा क्वेश्चन या तो पूछा जाता है आइसोथर्मल या एडियाबैटिक या फिर जो पूछा जाता है साइक्लिक से, है ना, तो उनसे सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, तो वो तीनों हम इनके बाद में पढ़ेंगे। एक बार जो है वो मैं आइसोकोरिक भी, आइसोकोरिक तो बता दिया, आइसोबेरिक भी आपको बता देता हूं। फिर हम चलते हैं आइसोथर्मल, एडियाबैटिक, उन सब की तरफ। उनमें क्या है कि टाइम भी थोड़ा सा ज्यादा लगेगा। देखिएगा, बहुत ध्यान से देखना है कि second is for isobaric process, ठीक है। देखो कि भैया Isobaric process है तो प्रेशर क्या रहने वाला है, कांस्टेंट, तो यहां पर प्रेशर तो है कांस्टेंट, चलो ठीक है, प्रेशर की वैल्यू आ गई कांस्टेंट। फिर इसके बाद में मुझे पता है डीपी की वैल्यू जीरो, डेल्टा पी की वैल्यू जीरो, Isobaric process है, डीपी डेल्टा पी जीरो ही रहेगा, चलो ठीक है, बहुत ही अच्छी बात है। फिर इसके बाद देखो जरा कि अगर हमें यहां पर कैलकुलेट करना है W, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आइसोबैरिक रिवर्सिबल की बात कर लेते हैं, रिवर्सिबल है ना, आइसोबैरिक रिवर्सिबल, ठीक है। ध्यान से देखो जरा कि प्रेशर कांस्टेंट है। अब मेरे भाई चाहे रिवर्सिबल है चाहे इरिवर्सिबल है, यहां पर तो दोनों में ही प्रेशर कांस्टेंट रहेगा ना। वैसे मैंने आपको कहा था कि रिवर्सिबल प्रोसेस में एक्सटर्नल प्रेशर कांस्टेंट नहीं होता, इरिवर्सिबल प्रोसेस में एक्सटर्नल प्रेशर कांस्टेंट होता है। लेकिन अब प्रोसेस ही आइसोबैरिक है, चाहे रिवर्सिबल होगा चाहे इरिवर्सिबल, प्रेशर तो क्या है, कांस्टेंट है। और W निकालने का मैंने एक ही तरीका बता रखा है, W equal to minus P external, क्योंकि अब प्रेशर कांस्टेंट कर रखा है ना, तो dV, V1 से V2 तक इसको क्या कर दो, एक तरीके से इंटीग्रेट कर दो, यही क्या है W, ठीक। और आपको तो पता है इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा, V2 minus V one आएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, कर लेंगे, हो जाएगा आराम से। फिर भैया देखो जरा कि second is isobaric, isobaric irreversible process, irreversible process, कोई दिक्कत नहीं है भैया, आइसोबैरिक इरिवर्सिबल प्रोसेस है तो भी W का तो एक ही तरीका है, W is equal to वही minus P external, pressure constant है, dV V1 से V2 तक जब आप इसको इंटीग्रेट करोगे तो W आ जाएगा माइनस P एक्सटर्नल और W will be V2 minus V1। तो कहने का मतलब आइसोबैरिक रिवर्सिबल हो चाहे इरिवर्सिबल हो, W आपको ऐसे ही कैलकुलेट करना है, ठीक है। इक्वेशन हो सकता है कि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दोनों में अलग-अलग बन सकती है। फिर इसके बाद देखो जरा कि अगर हम बात करें डेल्टा ई और ΔH की, तो कोई दिक्कत नहीं, डेल्टा E is equal to होता है N C V delta T और ΔH हो जाएगा N C P delta T. ये लो जी, ये हमारे पास डेल्टा ई और ΔH की वैल्यूज आ गई, W की वैल्यूज आ गई। रही बात क्यू की, तो मैंने आपको लिखवा रखा है float, ठीक भैया, delta E is equal to क्या होता है, Q प्लस W। और अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो मैंने आपको पहले ये प्रूफ भी करके बताया था कि यहां पर क्या हो जाएगा, क्यू पी। तो the value of Q P will be equal to delta H which is equal to N C P delta T. Okay, this is, ठीक है, हीट रिलीज और एब्जॉर्ब ड्यूरिंग प्रोसेस। ठीक, तो भैया ये है हमारे पास Isobaric process. यहां पर मैं वापस से बोलूंगा कि in isobaric process heat given, what is this, heat given to system at constant pressure will be equal to change in enthalpy. बहुत बार बताया है, अभी मैंने कहा था Isochoric process में heat given to system will be equal to change in internal energy. तो यहां मैं बोलूंगा this is heat given, heat given to system will be equal to, equal to change in enthalpy. ठीक है, तो भैया ये है आपको पॉइंट जो कि ध्यान में रखने हैं आइसोबैरिक के लिए। हम जो है वो सा-, सबके लिए पढ़ के लास्ट में जो है इस पर कुछ क्वेश्चन भी डिस्कस कर लेंगे। अब इसके लिए भी अगर हम ग्राफ देखें तो देखो Isobaric process है ना, कोई दिक्कत नहीं है। देखो जी कि बात ऐसी है मेरे भाई, ये वी ये पी, अब Isobaric process है, मान लो ये प्रोसेस हो रहा है ए से बी, ठीक है। अब मैंने आपको कहा कि जो एरिया होगा ना वो वर्क डन होगा। अब ध्यान से देखो, एरिया अंडर पीवी कर्व, यही पीवी ग्राफ है और इसके नीचे का जितना भी एरिया है, है ना, this area, this area will be equal to work. ये एरिया जो है यही किसके इक्वल होगा, वर्क के इक्वल होगा। अब आप सोचो कि ये वर्क पॉजिटिव आना चाहिए कि नेगेटिव आना चाहिए, तो इसके लिए आप डायरेक्शन देखो, ये क्या हो रहा है, एक तरीके से कंप्रेशन हो रहा है। वॉल्यूम जो वी वन से we to compress हो रही है ना गैस, तो कंप्रेस हो रही है तो कंप्रेशन वर्क पॉजिटिव आना चाहिए, आएगा भी पॉजिटिव। मुझे बताओ, जैसे मान लो इनिशियल वॉल्यूम वाज, मान लो इधर जो है वो वी वन था, ये फाइनल वॉल्यूम वी टू हो गया। अब ये क्या है, एक रेक्टेंगल बन रहा है, और रेक्टेंगल का एरिया कैसे निकालते हैं, लेंथ इनटू विड्थ, ठीक है। तो भैया ये तो है जीरो, तो जीरो से आप ध्यान दो जरा कि भाई लेंथ तो कितनी है अपने पास, पी के इक्वल, तो मैं बोलूंगा W is equal to P, length तो कितना है, पी है। और फिर आप देखो जरा कि यहां से जो है वो हम विड्थ, विड्थ कितनी आ जाएगी अपने पास, विड्थ आ जाएगी भैया एक तरीके से, अ, इनिशियल कितना है वी, ये फाइनल, तो we to minus क्या आएगा, वी वन आएगा, है ना। अ, तो कैसे भी कर लो, विड्थ जो है वो अगर मान लो आपको विड्थ की वैल्यू निकालनी है तो मैं V one minus V two करूंगा, ज्यादा में से कम को घटाऊंगा तो V one minus V two, तो W यहां से क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा एक तरीके से, ठीक है। या फिर अगर आप ऐसे करते हो कि W equal to minus P external delta V, तो भी यही आंसर आएगा, माइनस पी एक्सटर्नल और ये आ जाएगा V two minus V one, जो यूनिवर्सल फॉर्मूला होता है, मैं उसी की बात कर रहा हूं, ठीक है। अब यहां पर देखो, अगर मैं इससे करूंगा, आप ये अलग है ये अलग है, दोनों में कंफ्यूजन नहीं करना है। ये मैंने अलग तरीके से बताया कि भाई यहाँ पर जो ये तो हो गई लेंथ, ये हो गई विड्थ, रखा तो W कैसा आएगा, पॉजिटिव, क्यों? क्योंकि V1 ज़्यादा है V2 से, ठीक है। अब ये जो है वो हम जो करते आए हैं काम उससे निकालते हैं। तो मुझे बताओ P एक्सटर्नल तो कितना है, P है, तो W is equal to minus P external is P and V2 minus V1। Here हमें पता है कि V1 की वैल्यू क्या है, ज़्यादा है, तो V1 is greater than V2, और अगर V1 ज़्यादा है तो ये वाली वैल्यू नेगेटिव आएगी, तो W अपने आप कैसा आ गया, पॉजिटिव आ गया। ये लो, चाहो ऐसे कर लो, ये मेथड फर्स्ट, ये मेथड सेकंड। तो एरिया जो होता है ना पीवी ग्राफ का, चाहे कोई भी प्रोसेस हो मेरे भाई, चाहे वो आइसोथर्मल, आइसोबैरिक, कोई भी प्रोसेस हो, पीवी ग्राफ का जो एरिया होगा वही क्या होगा, वर्क डन होगा, ठीक है। तो this is all about isobaric process. Next जो है हमारे पास वो हम है, हम पढ़ने वाले हैं Isothermal process. देखिएगा Isothermal process, और यूं मान के चलो कि क्वेश्चन जो है वो आइसोथर्मल से खूब पूछे जाते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में जो इसके आगे के जो तीनों प्रोसेस है ना, आइसोथर्मल या फिर एडियाबैटिक या फिर जो है वो साइक्लिक प्रोसेस, ये तीनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, ठीक। और बहुत ही ध्यान से आपको पढ़ने हैं तीनों के तीनों। देखना के third is for isothermal process, ठीक है। देखो जी कि वही हमें तो चारों चीजें कैलकुलेट करनी है, delta H, delta E, Q और W, चारों चीजें हमें कैलकुलेट करनी है। अब Isothermal process है तो हमें पता है टेम्परेचर क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, तो डेल्टा टी की वैल्यू जीरो आएगी, तो डी टी की वैल्यू भी क्या आएगी, जीरो। एक तो ये बात हो गई, ठीक। Temperature constant, delta T, D T सब जीरो। अब भैया मेरे के जो Isothermal process होता है ना, इसके लिए आपको पता है कि delta E is equal to होता है क्या, N C V delta T. अब डेल्टा टी जीरो है तो मुझे बताओ डेल्टा ई की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो। तो आइसोथर्मल के लिए चेंज इन इंटरनल एनर्जी कितना, जीरो। अगर प्रोसेस आइसोथर्मल है तो change in internal energy zero. Delta H equal to होता है N C P delta T, तो डेल्टा टी जीरो तो डेल्टा एच भी अगेन जीरो, तो ΔH भी कितना आएगा आइसोथर्मल के लिए, जीरो, ठीक है। तो देखो delta H zero, delta E zero. फिर इसके बाद देखना जरा कि फ्लोट, फ्लोट ये कहता है कि delta E is equal to Q plus W, ये काम हम पहले कर चुके हैं। तो डेल्टा ई क्योंकि जीरो हो गया तो क्यू की वैल्यू इक्वल आएगी माइनस डब्ल्यू के, या फिर मैं बोल सकता हूं माइनस क्यू की वैल्यू आएगी किसके, डब्ल्यू के इक्वल।
ठीक है, तो यानी स्टेटमेंट भी मैंने बताए थे कि यहाँ पर तो क्या बोला था कि isothermal process heat given to system will be equal to work done by system, heat released by system will be equal to work done on system, बताया था ऐसा। तो भैया ये हमारे पास एक और रिजल्ट आ गया, क्यू की वैल्यू W के इक्वल होगी ओवरऑल, यानी magnitude of Q will be equal to magnitude of W। तो अगर आपको जो वो Q निकालना है कि एक process के दौरान सिस्टम ने कितनी हीट रिलीज करी या कितनी हीट एब्जॉर्ब करी, ठीक है, तो आपको जो है वहाँ पर क्या करना होगा, एक तरीके से W कैलकुलेट करना होगा। और W हम कैलकुलेट करते हैं तो भाई W जो है वो एक पाथ डिपेंडेंट वैल्यू है, तो रिवर्सिबल या इरिवर्सिबल पर डिपेंड करेगा। तो आप ये देखो कि सबसे पहले हम बात कर रहे हैं for isothermal, isothermal reversible process, reversible process, कि अगर process जो है वो हमारे पास कैसा है, आइसोथर्मल रिवर्सिबल है, ठीक, तो मैं वही क्या W का मैंने कहा ना एक ही तरीका है, माइनस पी एक्सटर्नल और ये dV, यही हमारे पास W का तरीका है। अब भाई मैंने आपको बता रखा है कि जो रिवर्सिबल process होता है ना और आइसोथर्मल है तो प्रेशर कांस्टेंट है नहीं है, हम लगातार पिस्टन पर याद करो एक एक पार्टिकल रेत का रखते जा रहे हैं, रखते जा रहे हैं, हम पूरे process के थ्रू लगातार प्रेशर चेंज कर रहे हैं, वो चेंज बहुत ही कम हो रहा है, लेकिन पूरे process के थ्रू जो है वो हम प्रेशर लगातार बदल रहे हैं, लगातार प्रेशर चेंज हो रहा है। तो अगर ऐसा है तो हम बोलेंगे कि प्रेशर को भी आपको क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा, क्योंकि in reversible process, in reversible, reversible process P external is not constant. मेरे भाई ये कांस्टेंट नहीं है, लेकिन हमें यह पता है कि जो P external है ना ये रहेगा हमेशा P gas के इक्वल, क्या दोनों इक्वल ही रहेंगे, क्योंकि एक पार्टिकल रखने से पिस्टन जो है वो नीचे तो नहीं गया ना, एक पार्टिकल रखा पिस्टन अभी भी इक्विलिब्रियम है, एक और रखा अभी भी जो है वो सिस्टम सराउंडिंग के साथ इक्विलिब्रियम है, तो रहेगा हमेशा एक के इक्वल। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं किसी भी गैस के लिए PV equal to nRT, तो यहां से P गैस की वैल्यू जो है वो हमारे पास आ जाएगी nRT बाई V, और ये P एक्सटर्नल के इक्वल है, तो मैं यहां पर इसको यूं लिख सकता हूं W is equal to minus, इसकी जगह मैं लिख देता हूं nRT by V into dV। देखो जरा, अब जो चीजें कांस्टेंट है इनको बाहर ले लो, तो N constant, R constant, T isothermal है तो कांस्टेंट, तो W is equal to आ जाएगा minus nRT and dV by V, volume is changing from V1 to V2, ठीक है। और ये तो आप बहुत बचपन से होशियार हो कि dV by V इसका जो अपने पास एक तरीके से इंटीग्रेशन है ये क्या हो जाएगा लॉग V। तो इसको मैं डायरेक्टली सॉल्व करके लिख रहा हूं, वैसे तो जो है लॉग एल एन वी करो, upper limit minus lower limit करो, घटा बढ़ा के जब सारी कैलकुलेशन करके जो है डायरेक्टली लिख रहा हूं, क्योंकि डेरिवेशन कोई काम में नहीं आएगा। तो this value will be minus N R T L N V two by V one. ये हमारे पास W है आइसोथर्मल रिवर्सिबल प्रोसेस में, क्योंकि एल एन बेस पर हम ई बेस पर कोई कैलकुलेशन करते नहीं है तो 10 बेस पर करते हैं। इसको 10 बेस में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा मेरे भाई, 2.303 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो W is equal to आया माइनस two point three zero three N R T, ये आ गया log V two by V one. तो भैया जी isothermal, this is only for isothermal reversible process, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो कि ध्यान में रखना है। और आपको पता है कि टेम्परेचर अगर कांस्टेंट है, ये देखो टेम्परेचर अगर कांस्टेंट है तो मैं बोल सकता हूं P one V one equal to P two V two. याद करो किसका लॉ है, बॉयल्स लॉ, ठीक है। तो यहां से हम ऐसा बोल सकते हैं कि जो V two by V one आएगा ना, ये इक्वल आएगा P one by P two के। तो इसी फॉर्मूले को आप ऐसे भी लिख सकते हो, W equal to minus two point three zero three N R T log P one by P two. ये है भैया प्रेशर के बारे में। अगर मान लो क्वेश्चन में आपको वॉल्यूम का डेटा गिवन है तो ये लगाओ, और क्वेश्चन में आपको अगर प्रेशर का डेटा गिवन है तो आप ये लगाओगे, ठीक है। मेरे ख्याल से मेरी बात समझ में आ गई होगी। वॉल्यूम का डेटा गिवन है तो ये लगाओ, प्रेशर का डेटा गिवन है तो ये लगाओ, ठीक है। तो भैया ये है अपने पास एक तरीके से आइसोथर्मल रिवर्सिबल प्रोसेस के बारे में, और बहुत ही जरूरी है, बस एक फॉर्मूला ध्यान में रखना है, वर्क है ना, वर्क का minus two point three zero three N R T log V two by V one, ठीक। अब देखो कि इसके बारे में हमें और भी बातें करनी है, ये तो केवल रिवर्सिबल के लिए है, है ना, इरिवर्सिबल के लिए भी हम लगे हाथ देख ही लेते हैं, ठीक है। तो रिवर्सिबल के लिए तो हमने देख लिया, इरिवर्सिबल के लिए भी हम देखने वाले हैं। अभी इस पर क्वेश्चन करेंगे ना, क्वेश्चन भी करेंगे, फिर अभी जो इस पर हम ग्राफ जो है वो भी बनाएंगे, ग्राफ भी बहुत जरूरी है आइसोथर्मल के लिए, तो ग्राफ भी हमें बनाने हैं। देखो अभी तो खूब काम पड़ा है, ठीक है। देखो तो भैया इसी के लिए हम ग्राफ देखते हैं। देखो जरा कि ग्राफ जो कह, जो है वो कैसे आएगा कि एडियाबैटिक रिवर्सिबल प्रोसेस है, ठीक है। अब आप देखो कि रिवर्सिबल प्रोसेस जो होता है ना, इसमें जो सिस्टम और सराउंडिंग है वो हर एक प्रोसेस में या हर एक स्टेप में इक्विलिब्रियम में रहते हैं। आप धीरे धीरे लगातार, जैसे एक एक पार्टिकल रखा हमने, एक एक पार्टिकल रखा, लगातार पिस्टन जो धीरे धीरे नीचे जा रहा है। जैसे ही पार्टिकल रखा प्रेशर बढ़ाया, पिस्टन नीचे गया, एक और पार्टिकल रखा, प्रेशर थोड़ा सा बढ़ाया, पिस्टन नीचे गया, थोड़ा सा बढ़ाया, पिस्टन नीचे गया। तो हम धीरे धीरे प्रेशर को क्या कर रहे हैं, बहुत ही स्लोली स्लोली प्रेशर को इंक्रीज कर रहे हैं, तो पिस्टन धीरे धीरे नीचे जा रहा है। इसका मतलब यहां पर प्रेशर और वॉल्यूम का जो रिलेशन है वो कैसा है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। और होता भी है एडियाबैटिक रिवर्सिबल प्रोसेस में कि रिवर्सिबल एक आइडियल कंडीशन है, और हम जानते हैं कि हमें तो किसी भी गैस की स्टडी करनी है तो PV equal to NRT और रिलेशन जो है वो टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन आएगा। अब देखना कि अगर मैं ग्राफ बनाऊं P और V का फॉर आइसोथर्मल Isothermal, this is, uh, जो है वो रिवर्सिबल, Isothermal रिवर्सिबल, ठीक है। और रिवर्सिबल, और मान लो पहले हम एक्सपेंशन का ग्राफ बना रहे हैं, एक्सपेंशन, <clears throat> ठीक। तो देखो <clears throat> गैस को एक्सपेंड करवाना है, कहने का मतलब मान लो पिस्टन नीचे था अभी, अब एक एक पार्टिकल आपको रेत का हटाना है, एक एक पार्टिकल हटाओगे तो पिस्टन बहुत ही धीरे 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 कहाँ आएगा, ऊपर आएगा, और गैस जो है वो धीरे धीरे एक्सपेंड होगी। तो यहाँ पर जो है वो हमारे पास कंडीशन ऐसी है कि गैस पहले नीचे है, नीचे तो प्रेशर ज्यादा होगा, वॉल्यूम क्या होगा, कम होगा। तो this is initial state, this is initial state, ठीक है। कि मान लो P1 है प्रेशर अभी और वॉल्यूम इज V1, ठीक। और फिर यहां पर दिस इज फाइनल स्टेट, मान लो यहां से आपको एक्सपेंड करवा के गैस को यहां तक लेके आना है, ये V2 है और ये क्या आया, ये P2 आया, ठीक है। तो मतलब ये है कि हमें जो पिस्टन को मान लो इस पोजीशन से इस पोजीशन पर लेके आना है, यहां पर प्रेशर है P1, volume is V1, यहां पर प्रेशर है P2, volume is V2, ठीक है। तो जब हम यहां से यहां पर लेके आएंगे तो भैया जी ग्राफ जो है वो हमें पता है कैसा होता है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, इस तरह का ग्राफ आता है। और ये जो ग्राफ है ना, क्योंकि एक्सपेंशन का ग्राफ है तो एक्सपेंशन का ग्राफ कुछ इस तरीके से होगा। फिर आप देखना जरा <clears throat> कि ये जो ग्राफ का एरिया है, area under the curve, this will be equal to work, ठीक है, this area will be equal to work. ये एरिया ही क्या है, वर्क है। और मुझे बताओ कि जो हाइपरबोला कर्व होता है इसका एरिया हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? तो भाई इसका एरिया हम इंटीग्रेशन से कैलकुलेट करते हैं। और हमने जो अभी आइसोथर्मल रिवर्सिबल प्रोसेस में जो वर्क डन निकाला था वो इंटीग्रेशन से ही तो निकाला था। तो वास्तव में ये जो इक्वेशन बनती है ना, W is equal to minus two point three zero three N R T log V two by V one, ये जो इक्वेशन है ये वास्तव में इंटीग्रेशन, इसका एरिया निकालने की ही इक्वेशन है। तो यहां पर हमें पता है क्योंकि एक्सपेंड करवा रहे हैं गैस को, तो V2 will be greater than V1, in this case this value will be positive, और log V2 by V1 अगर पॉजिटिव होगा तो W ओवरऑल कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा। तो W नेगेटिव आएगा तो W is negative, और आना भी चाहिए क्योंकि ये क्या है, एक्सपेंशन वर्क है, और एक्सपेंशन वर्क है तो W नेगेटिव होना ही चाहिए। क्लियर है बात? तो भैया ये तो है अपने पास आइसोथर्मल रिवर्सिबल एक्सपेंशन। अगर कंप्रेशन के लिए ग्राफ बनाएंगे तो भी भाई ऐसा ही ग्राफ आएगा। देखो जरा कि isothermal, isothermal reversible compression, compression. अब गैस को हम कंप्रेस करेंगे तो भी सेम कंडीशन, ऐसा ही ग्राफ आपको मिलने वाला है क्योंकि हम रिवर्सिबल प्रोसेस पढ़ रहे हैं, ये P और ये V। अभी देखो पिस्टन यहां पर है, अब धीरे धीरे, क्योंकि रिवर्सिबल process बहुत ही स्लो process होता है, धीरे धीरे पिस्टन को आपको यहां से मान लो यहां पर लेके आना है, इस कंडीशन पर यहां से यहां लेके आए पिस्टन को, ठीक है। तो इसके लिए जो है वो हम इनिशियली आप देखोगे कि भाई इनिशियली कंडीशन ऐसी है कि पिस्टन ऊपर तो वॉल्यूम तो बहुत ज्यादा होगा और प्रेशर क्या होगा, कम होगा। अब धीरे धीरे वॉल्यूम को कम करना है, प्रेशर को बढ़ाना है। तो this was the initial state of system where the pressure was P1 and the volume was V1, ठीक। और ये जो है वो हमें मान लो फाइनल स्टेट यहां तक जाना है, क्योंकि प्रेशर तो हम क्या करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, वॉल्यूम घटाना चाहते हैं। ये V2 हो गया और ये क्या हो गया, P2 हो गया, ऐसी कंडीशन है। तो भैया ग्राफ अगेन कैसा आएगा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ग्राफ जो वापस से ऐसा ही आएगा, ठीक है। और इस बार जो डायरेक्शन बदल जाएगी और ये कंप्रेशन का है तो भैया इधर से इधर जाएंगे तो वॉल्यूम क्या होगा, कम होगा, और वॉल्यूम कम होगा तो गैस क्या होगी, कंप्रेस होगी। क्लियर है बात। तो यहां पर देखो जरा कि this area, this area will be equal to work done, area is equal to work, ठीक है। और वही W निकालने का तरीका minus two point three zero three N R T log, ये हो जाएगा V two by V one. और इस बार हमें पता है V one is greater than V two, क्योंकि V1 की वैल्यू जो है वो ज्यादा होगी, तो V1 ज्यादा है तो log V two by V one कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा, और नेगेटिव आएगा तो this negative negative will be positive, तो W will be positive, ठीक है। तो W की वैल्यू पॉजिटिव आएगी और आनी भी चाहिए थी क्योंकि क्या है ये कंप्रेशन वर्क है, ठीक है। तो ये तो ग्राफ है भैया, ये तो हमने पढ़ा Isothermal रिवर्सिबल process, ठीक। वर्क डन एक ही तरीका, ध्यान रखना नीट के बच्चों के लिए जो है वो स्पेशली जो है ये चीज आपको फॉर्मूला बेस्ड, क्योंकि आपको पता है कि फॉर्मूले वाले क्वेश्चन अक्सर नीट में पूछे जाते हैं, डायरेक्टली फॉर्मूला अप्लाई करो आंसर आ जाएगा। नीट में इतनी ज्यादा डेप्थ में चीजें नहीं पूछी जाती है, तो आप जो है वो फॉर्मूला ध्यान में रखना। Isothermal process है, रिवर्सिबल process है, एक बार बोल दो मेरे साथ क्या आएगा, minus two point three zero three N R T log V two by V one, this will be work done. चाहे एक्सपेंशन हो चाहे कंप्रेशन हो, जो भी साइन होगा डब्ल्यू का अपने आप निकल के आ जाएगा मेरे भाई, अपने आप आ जाएगा। क्लियर है बात, ठीक है। थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं, आइसोथर्मल रिवर्सिबल हम पढ़ चुके हैं, आइसोथर्मल इरिवर्सिबल भी हम देख लेते हैं। देखो जरा, ठीक है, Isothermal इरिवर्सिबल process, हाँ जी, क्या आइसोथर्मल Irreversible process. भैया आइसोथर्मल चाहे रिवर्सिबल हो चाहे इरिवर्सिबल हो, ठीक है, टेम्परेचर तो दोनों में क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। और टेम्परेचर अगर कांस्टेंट है तो दोनों में ही डेल्टा टी चाहे डी टी, इन दोनों की वैल्यूज क्या रहेगी, जीरो रहेगी। और इन दोनों की वैल्यू जीरो है तो delta H equal to N C P delta T, तो ये जीरो, तो ΔH यहां पर भी क्या होगा, जीरो। रिवर्सिबल हो चाहे इरिवर्सिबल हो, ΔH डेल्टा ई ये तो भाई जीरो होने ही है। डेल्टा ई की value N C V delta T, ये जीरो, तो डेल्टा ई भी अगेन क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। तो भाई ये तो जीरो होते ही हैं, चाहे रिवर्सिबल चाहे इरिवर्सिबल, क्योंकि हमें पता है डेल्टा ई या ई या एच ये तो स्टेट फंक्शन है, ये तो पाथ पर डिपेंड ही नहीं करते। तो चाहे आइसोथर्मल रिवर्सिबल हो चाहे इरिवर्सिबल, दोनों में वैल्यू सेम ही रहेगी और सेम कितनी रहेगी, जीरो रहेगी। क्लियर है बात। अब दूसरी चीज है भाई, हमें तो सबसे जरूरी चीज वर्क डन और हीट कैलकुलेट करनी है। तो फ्लोट, हमारा प्यारा फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics ये कहता है कि delta E is equal to Q plus W होगा, ऐसा ही होगा। और क्योंकि आइसोथर्मल है डेल्टा ई जीरो, तो जो रिवर्सिबल के लिए आया वैसा ही कुछ एक्सप्रेशन इरिवर्सिबल के लिए आएगा, ठीक है। आइसोथर्मल रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल, ये यहां तक की सारी चीजें सेम है। अब W कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि W आ गया तो Q भी आ ही जाएगा। अब हमें तो क्या करना है, ओवरऑल W कैलकुलेट करना है। तो आप देखो कैलकुलेशन ऑफ वर्क, ठीक है मेरे भाई, W हम कैलकुलेट करना चाहते हैं फॉर आइसोथर्मल इरिवर्सिबल process. तो मैंने आपको बता रखा है कि W का एक ही तरीका, और वो क्या है, P डेल्टा V, कि कुछ भी कर लो W के बारे में ज्यादा सोचना ही नहीं है, माइनस P एक्सटर्नल और यहां पर क्या आ जाएगा, dV आ जाएगा। और हमें यह पता है कि in irreversible process, irreversible process कि अगर process इरिवर्सिबल है तो P external will be constant. बहुत ही ध्यान से आपको ये चीज पढ़नी है, बार-बार ये लाइन आएगी, बहुत बार ये लाइन आएगी, ध्यान रखना कि अगर एक्सटर्नल प्रेशर कांस्टेंट है ना तो process will be irreversible, या process इरिवर्सिबल है तो एक्सटर्नल प्रेशर क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। तो यहां पर प्रेशर कांस्टेंट है तो भैया कांस्टेंट को तो इंटीग्रेट हम करेंगे नहीं, केवल किसका चेंज आएगा, वॉल्यूम का चेंज आएगा। तो वॉल्यूम को इंटीग्रेट कर दो, कहां से कहां तक, V1 से V2 तक। तो W is equal to minus P external, और इसका इंटीग्रेशन आपको पता ही है क्या होगा, V ही होगा। Upper limit minus lower limit करोगे तो डायरेक्टली लिख देता हूं V2 माइनस V1। भैया this is the work done in isothermal irreversible process, ठीक है, यही आइसोथर्मल इरिवर्सिबल process में वर्क डन है, minus P external delta V, V two minus V one. पहले रिवर्सिबल process का वर्क डन जो है वो अलग क्यों आ रहा है, क्योंकि भैया वहां पर प्रेशर लगातार चेंज हो रहा है, pressure is not constant in reversible process. तो रिवर्सिबल process में प्रेशर कांस्टेंट नहीं था, और कांस्टेंट नहीं था तो प्रेशर को हमने जो है वॉल्यूम और टेम्परेचर के फंक्शन में हम लेके गए।
तो क्योंकि प्रेशर में वॉल्यूम का फंक्शन पड़ा था तो ये जो इंटीग्रेशन है ना ये बदल गया। ये क्या हो गया, डीवी बाई वी हो गया, वन बाई वी हो गया। और वन बाई वी के इंटीग्रेशन में आपको पता है लॉग आएगा ही आएगा, इसलिए वहां पर जो है वर्क डन क्या आ रहा था, अलग आ रहा था। और यहां पर क्या है, यहां पर प्रेशर कांस्टेंट है, ये इंटीग्रेट होगा नहीं, बाहर ले लिया ससुरे को और जो है डीवी को इंटीग्रेट कर दिया वी वन से लेकर वी टू तक, ठीक है। तो भैया ये है आइसोथर्मल इरिवर्सिबल प्रोसेस में वर्क डन, बहुत ही सीधा सा काम। अब जरूरी चीज ग्राफ हमें पढ़ने हैं, इसके ग्राफ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो जरा, <clears throat> इसके लिए हमें ग्राफ पढ़ने हैं, इसको मैं मिटा रहा हूं। देखो Isothermal process हम पढ़ रहे हैं, मैं बता दूं आपको। और अब रिवर्सिबल हमने देख लिया, रिवर्सिबल के ग्राफ देख लिए, इरिवर्सिबल के हम ग्राफ देखने जा रहे हैं। देखो जरा कर्व्स या ग्राफ, ठीक है। मैंने आपको ये बताया, बार-बार बताया कि जो <clears throat> पीवी ग्राफ का जो एरिया होता है ना, पीवी कर्व का जो एरिया होता है वो ही क्या होता है, एक तरीके से एरिया जो है वो वर्क डन को इंडिकेट करता है, वर्क डन को बताता है। तो आप यहां पर यह मान के चलना कि हमें यहां पर पी और वी का ग्राफ बनाना है। Isothermal process है तो हम जनरली सोचते हैं कि भैया पी और वी दोनों जो है वो क्या होते हैं, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ हमेशा आता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, बिल्कुल सही बात है। लेकिन भाई पी और वी ये दोनों का जो रिलेशन आया ना इनवर्स, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का, ये रिलेशन यहां केवल और केवल रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए है, इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए ऐसा कोई ग्राफ नहीं आता है। पहले मैं इसको लिख देता हूं, बाद में मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा, है ना। In isothermal, in isothermal irreversible process, ठीक है, irreversible process, equilibrium, equilibrium is established, established between system and surrounding, between system and surrounding in only initial and final state. During process, during process there will be no equilibrium, no equilibrium between system and surrounding, system and surrounding. So no exact, Relation will established, established between P and V या P and T या V and T. <clears throat> So smooth curve cannot be plotted. देखो कि भैया बात ऐसी है, ये जो मैंने दो चार लाइनें लिखाई है ना आपको, ये आपको ये बोल रही है कि भैया जी जो आइसोथर्मल इरिवर्सिबल process होता है ना, उसमें जो पी एक्सटर्नल है वो तो क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। और हमें ये पता है, जैसे मान लो ये कंडीशन है अभी, ठीक है, कि हमारे पास ये कंडीशन है, पिस्टन यहां पर है और पिस्टन यहां पर है, अभी पिस्टन रुका हुआ है, सिस्टम, सिस्टम और सराउंडिंग इन दोनों के बीच में क्या है, इक्विलिब्रियम है। अब आपने मान लो अचानक से यहां पर कोई ब्लॉक रख दिया, तो जैसे ही मैं अचानक से ब्लॉक रखूंगा, प्रेशर अचानक से आपने बढ़ा दिया और प्रेशर बढ़ाते ही वॉल्यूम अचानक से क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, और यहां पर आके ये वापस से रुक गया, तो यहां पर वापस से इक्विलिब्रियम। मुझे बताओ जब प्रेशर या पिस्टन जब नीचे आ रहा है, क्या इस दौरान इक्विलिब्रियम है क्या? ना, इस दौरान इक्विलिब्रियम कैसे हो सकता है? क्योंकि आपने तो प्रेशर बढ़ा के, फोर्स बढ़ा के पिस्टन को नीचे लेके आ गए, और भैया जैसे ही फोर्स बढ़ाया तब जाके जो है वो process हुआ ना, फोर्स, फोर्स बढ़ाने पर, प्रेशर लगाने पर तब process हुआ। This is running condition of process, ठीक है। यहां इक्विलिब्रियम, यहां इक्विलिब्रियम, लेकिन इस दौरान जब पिस्टन नीचे जा रहा है तो इक्विलिब्रियम नहीं है, और जब पिस्टन नीचे गया उस दौरान अगर इक्विलिब्रियम नहीं है तो देखो जरा कि मैंने आपको यह भी बता रखा है इरिवर्सिबल process में पी एक्सटर्नल क्या होता है, कांस्टेंट होता है। अब कैसे होता है कांस्टेंट? कि भाई रिवर्सिबल process में तो हम क्या कर रहे हैं, धीरे धीरे आप एक एक पार्टिकल इस पर रखते जा रहे हो, रखते जा रहे हो, लगातार throughout the process pressure is continuously changing, ठीक है, कि पूरे process के दौरान जो है प्रेशर लगातार क्या हो रहा है, बदल रहा है, चाहे वो चेंज बहुत ही कम हो, वो जो चेंज आ रहा है ना वो लगातार चेंज हो रहा है, लेकिन वो चेंज बहुत ही कम है। लेकिन भाई जो इरिवर्सिबल process है, आपने प्रेशर रखा, पहले प्रेशर P1 था, अब रखते ही प्रेशर अचानक से कितना हो गया, P2, और भैया P2 के अगेंस्ट लगातार पिस्टन कहां जा रहा है, नीचे, और जब नीचे जाके फोर्स बैलेंस हो गया तो पिस्टन क्या हो गया, रुक गया। तो यहां पर एक बार आपने प्रेशर को P2 कर दिया, प्रेशर कांस्टेंट कर दिया, अब पिस्टन यहां जाके रुक जाएगा। कब तक नीचे जाएगा, जब तक कि दोनों तरफ प्रेशर इक्वल ना हो जाए। कि भैया यहां पर P2 है, जब तक कि यहां पर P2 नहीं हो जाएगा तब तक प्रेशर जो है वो कांस्टेंट, तब तक जो है वो पिस्टन नीचे जाएगा। तो यहां पर जो है प्रेशर कांस्टेंट रहता है, सिस्टम केवल इनिशियल और फाइनल स्टेट में इक्विलिब्रियम रहता है। और जब आप ये देखो कि पिस्टन नीचे जा रहा है, इस दौरान तो इक्विलिब्रियम है नहीं, है ना। तो अब देखो मैंने आपको ये लिखाया है कि in isothermal irreversible process equilibrium is established between system and surrounding in only initial and final state, ठीक है। During process there will be no equilibrium between system and surrounding, so no exact relation will be established between P and V, V and T। मतलब P, V, T इनके बीच में कोई एग्जैक्ट रिलेशन आ ही नहीं सकता। कैसे? क्या हम जनरली बोलते हैं कि प्रेशर और वॉल्यूम इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे? बिल्कुल होंगे। जैसे इरिवर्सिबल process है तो इरिवर्सिबल process में आपने एक पार्टिकल रखा, फिर दूसरा रखा, एक पार्टिकल रखते पिस्टन थोड़ा सा नीचे गया, थोड़ा सा प्रेशर और बढ़ाया तो थोड़ा सा वॉल्यूम और चेंज हुआ, थोड़ा सा और बढ़ाया थोड़ा सा वॉल्यूम और चेंज हुआ, थोड़ा सा और बढ़ाया थोड़ा सा वॉल्यूम और चेंज हुआ। लगातार आप प्रेशर बढ़ा रहे हो तो वॉल्यूम लगातार कम हो रहा है, यही है कंडीशन। तो भैया वहाँ तो हमें समझ में आ रहा है कि प्रेशर हम लगातार चेंज कर रहे हैं और प्रेशर चेंज करेंगे तो वॉल्यूम क्या होगा, चेंज होगा। लेकिन भैया यहाँ तो हमने एक बार के लिए प्रेशर चेंज किया और फिर जो है वो ये अपने आप ही नीचे जा रहा है। प्रेशर तो कांस्टेंट है और कांस्टेंट प्रेशर होते हुए भी पिस्टन नीचे जा रहा है, तो भैया यहाँ पर तो पी और वी का कोई रिलेशन है ही नहीं। यहाँ पर तो पी और वी दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे ऐसा हम बोल ही नहीं सकते हैं, क्योंकि मेरे भाई प्रेशर तो कांस्टेंट है। रख दिया आपने, काम खत्म, बात खत्म, प्रेशर तो कांस्टेंट है और कांस्टेंट प्रेशर के अगेंस्ट पिस्टन नीचे जा रहा है, या फिर मैंने एक बार हटा दिया, हटा दिया, प्रेशर तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट प्रेशर के अगेंस्ट पिस्टन ऊपर आ रहा है, कोई रिलेशन नहीं है पी और वी का। और पी और वी का रिलेशन नहीं है ना पी और टी का रिलेशन है ना वी और टी का रिलेशन है, कोई रिलेशन है ही नहीं अपने पास। तो भैया जी जो ग्राफ था ना वो स्मूथ कर्व नहीं आएगा, वो स्टेप बाय स्टेप ग्राफ आएगा। या फिर आप यूँ कहो कि जो ग्राफ आपने देखा था ऐसे रेक्टेंगुलर हाइपरबोला ऐसा ग्राफ आ रहा था, वैसा तो आ ही नहीं सकता। वो तो किसके लिए था, रिवर्सिबल के लिए था। वो तो तब था जब पी और वी दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। यहां पर तो ऐसा कोई रिलेशन है ही नहीं। तो फिर यार ये तो समस्या हो गई। फिर यहां पर क्या होगा, रिलेशन तो एग्जैक्ट है नहीं, क्या करें? तो भैया इसको ग्राफ को समझो, ये लाइन आपने नोट कर ली होगी, मैं इसको तो मिटा रहा हूं। अब देखना जरा, मैं इसके लिए ग्राफ बना रहा हूं, एक एक स्टेप को बहुत ही बारीकी से आपको समझना है। मैं इसको मिटा देता हूं। हाँ जी, तो सबसे पहले हम मान लो एक्सपेंशन के लिए ग्राफ बनाते हैं कि एक्सपेंशन का ग्राफ जो है वो कैसा आएगा, ठीक है। तो आइसोथर्मल इरिवर्सिबल एक्सपेंशन, ठीक है, आइसोथर्मल इरिवर्सिबल एक्सपेंशन। देखिएगा जरा ध्यान से देखिएगा कि ग्राफ कैसा आएगा, है ना। और एक बार में समझ में नहीं आए तो दोबारा देखना, पहले बोल दिया हूं।
कि P और V का ग्राफ हमें चाहिए, ठीक है भैया जी। एक्सपेंड करवा रहे हैं गैस को, मान लो पहले कंडीशन ऐसी है, ये पिस्टन यहां पर जो है वो है और ब्लॉक रखा हुआ है। अब एक्सपेंड करवाना है, अचानक से प्रेशर को आपको हटाना पड़ेगा। अभी प्रेशर ज्यादा है ना, तो अचानक से प्रेशर को मैंने कम कर दिया और फिर अचानक से वॉल्यूम क्या होगा, बढ़ेगा। ऐसा ही बिहेवियर होगा। तो ये मानो कि इनिशियली प्रेशर तो ज्यादा है, वॉल्यूम कम है, यानी कि the initial state of piston is this where the pressure is P one and the volume is V one, ऐसी कंडीशन है, ठीक है। अब पिस्टन को जो है वो हम यहां से यहां पर लेके जाना चाहते हैं, यहां पर प्रेशर तो कम हो गया है और वॉल्यूम क्या हो गया है, बढ़ गया है। मान लो हमें यहां से लेकर यहां तक इसको लेके आना है, ठीक है, तो यहां पर प्रेशर है P टू, वॉल्यूम है कितना, we to. ध्यान से देखिएगा पिस्टन का बिहेवियर कैसा है। पहले कंडीशन ऐसी थी कि अभी प्रेशर ज्यादा है, हमारा सिस्टम इस कंडीशन पर है, इस डॉट पर है, ठीक है। अब अचानक से आपने अचानक से प्रेशर को क्या कर दिया, हटा दिया, अचानक से प्रेशर डिक्रीज हुआ। तो भैया देखो जरा कि P1 से प्रेशर अचानक से डिक्रीज हो गया, अचानक से प्रेशर डिक्रीज हो गया, ये लो जी डिक्रीज होके कितना हो गया, P2 हो गया, ठीक है। अचानक से प्रेशर में कमी आई और जैसे ही प्रेशर में अचानक से कमी आई वैसे ही वॉल्यूम अब अचानक से क्या होगा, इंक्रीज होगा। अचानक से वॉल्यूम जो है वो क्या हो गया, इंक्रीज होकर कितना हो गया, V2 हो गया। इस तरीके का बिहेवियर आपको देखने को मिलेगा। कोई स्मूथ कर्व नहीं आएगा, कोई जो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कर्व नहीं आएगा, वो केवल किसके लिए, इरिवर्सिबल के लिए, ठीक। अब देखना जरा, यहां पर जो है वो हमने बार बार बोला है कि area under the curve, area under the PV curve will be work. तो this area, this area will be work, area is equal to W, expansion work है। अब मुझे बताओ कि ये क्या बन रहा है, एक रेक्टेंगल बन रहा है। और मेरे भाई रेक्टेंगल का एरिया हम कैसे निकालते हैं, रेक्टेंगल का एरिया निकालने का तरीका वही लेंथ इनटू विड्थ, ठीक है। यहां पर लेंथ तो कितनी है इसकी, ये है, है ना, लेंथ तो हमारे पास हो जाएगी क्या, V one minus V two, ठीक। और जो हमारे पास प्रेशर है या विड्थ है, विड्थ कितनी होगी इस एरिया की, P2। तो W is equal to मैं बोलूंगा, अ, जो है वो एरिया, पहले हम एरिया देख लेते हैं या W, तो ये हो जाएगा अपने पास P2 और ये तो हो गई विड्थ और length is V one minus V two. We know that V two is greater than V one, so W will be negative. W कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा, आना भी चाहिए, एक्सपेंशन वर्क है मेरे भाई, W नेगेटिव आना भी चाहिए। तो भैया this is all about the work, uh, the curve, uh, in isothermal irreversible expansion, ठीक है। एक तो ये कंडीशन, दूसरा आइसोथर्मल इरिवर्सिबल कंप्रेशन हम करवाते हैं। देखिएगा आइसोथर्मल इरिवर्सिबल कंप्रेशन, ठीक है। भैया जी बात ऐसी है कि आइसोथर्मल इरिवर्सिबल कंप्रेशन है ना, तो आप समझो जरा, वही सेम ग्राफ मुझे बनाना है, मैं बना रहा हूं, ये मैंने बना दिया P और V का। कंप्रेस करवाना है गैस को, अभी पिस्टन यहां पर है तो यहां पर है तो प्रेशर क्या है कम, वॉल्यूम क्या है ज्यादा, और इसको यहां से यहां लेके आना है, वॉल्यूम को डिक्रीज करना है, प्रेशर को इंक्रीज करना है। तो this is the initial condition where pressure is P1 and volume is V1। और भैया इस पिस्टन को यहां से आपको यहां तक लेके आना है, प्रेशर और वॉल्यूम दोनों आपने बदल दिए, तो दिस इज फाइनल कंडीशन। तो यहां पर वॉल्यूम हो गया कितना V2 और प्रेशर हो गया P2, ठीक है। तो मुझे अब यहां से यहां पर जाना है। देखो जरा क्या किया आपने, ये पहले प्रेशर था P1, पहले प्रेशर कितना P1, अचानक से प्रेशर बढ़ा दिया, कितना कर दिया P2 कर दिया, और फिर अचानक से वॉल्यूम कम हो गया, ऐसा ही है। तो प्रेशर था P1, आपने अचानक से प्रेशर को इंक्रीज कर दिया, ये लो जी भैया मैंने P1 से अचानक से प्रेशर को क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया, कि पहले यहां पर था, अचानक से प्रेशर को इंक्रीज करके कितना कर दिया P2 कर दिया, ठीक है। और फिर अचानक से वॉल्यूम क्या हो गया, कम हो गया, एलो जी अचानक से वॉल्यूम हमने कम कर दिया, यहां से लेकर हम यहां तक आ गए, देखो जरा। And now this area, this area, this area, this area and this area will be work done. ये एरिया जो होगा ना, यही क्या होगा, W होगा, और वही W is equal to क्या, ठीक है, जो हम जो इस तरीके का एरिया जब निकालते हैं तो लेंथ इनटू विड्थ, तो आप देखो ये जीरो, जीरो से लेके लेंथ तो कितनी आ गई P, then this is P, P is P two, और विड्थ हो गई क्या V two minus V one, ऐसा ही होगा, ठीक है। और यहां पर देखो जरा, या फिर मैं इसको ऐसा लिख देता हूं V one minus V two, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, ये एक तरीके से कंप्रेशन वर्क है, और V one is greater than V two, तो W will be positive, ये लो जी, ठीक है। तो कंप्रेशन वर्क है तो W पॉजिटिव आना चाहिए, ये हमारे पास कंडीशन है। अब देखो जरा, क्या अगर मैं इस ग्राफ को अभी रिवर्सिबल कंप्रेशन के साथ, इसको तो रिवर्सिबल एक्सपेंशन के साथ और इसको रिवर्सिबल कंप्रेशन के साथ कंपेयर करूं, ठीक है ना, तो आप देखो कि मैं वो ग्राफ भी इनके साथ बना देता हूं, दोनों के दोनों ग्राफ जो है मैं साथ बना देता हूं, है ना। तो ग्राफ जो हमारे पास आया था एक्सपेंशन का, ये V और ये P, ठीक है, this is isothermal reversible, reversible expansion, ठीक है, एक्सपेंशन, ठीक। तो यहां पर हमने ग्राफ जो है वो रिवर्सिबल एक्सपेंशन था ना, तो ग्राफ जो है वो कुछ यूं बनाया था, ठीक है, ऐसा ग्राफ बनाया था, ऐसा graph, this is P one and this is V one and V two और दिस इज पी टू, ठीक है, and this area will be work done. अभी जस्ट हमने पढ़ा था ना, बस वही तो है। और यहां पर जो है वो हमने आइसोथर्मल इरिवर्सिबल कंप्रेशन का ग्राफ तो ये है, और रिवर्सिबल एक्सपेंशन के साथ अगर मैं इसको, अ, कंप्रेशन के साथ इसको कंपेयर करूं तो पहले हमारे पास कंडीशन ऐसी थी कि ये P1, ये V1 और ये P2 और ये V2, इसको मैं आइसोथर्मल रिवर्सिबल कंप्रेशन के साथ जो है वो, ये तो क्या हो गया, एक्सपेंशन हो गया, और ये है isothermal reversible, this is compression, ठीक है, और this area will be work done, ठीक है। अब ध्यान से देखो जरा कि कई बार स्टेटमेंट पूछ लेता है कि कहां वर्क डन ज्यादा होगा, क्या आइसोथर्मल रिवर्सिबल एक्सपेंशन में ज्यादा होगा, आइसोथर्मल इरिवर्सिबल एक्सपेंशन में ज्यादा होगा, वर्क डन ज्यादा कहां होगा। और हमें वर्क डन का मैग्नीट्यूडली अगर कंपेयर करें तो आप देखो इन दोनों में से मुझे बता दो, अगर इनिशियल और फाइनल स्टेट सेम है, कि जैसे यहां पर इनिशियल स्टेट P1 V1 और फाइनल स्टेट P2 V2 तक लेके जाना है, और यहां पर भी P1 V1 और फाइनल स्टेट P2 V2, एक बार तो रिवर्सिबल ही गए, एक बार इरिवर्सिबल। मान लो ये क्या है हमारे पास एक्सपेंशन है, पहले पिस्टन का वॉल्यूम जो है वो 2 लीटर था, अब 2 से आपको कहां जाना है, मान लो 5 लीटर तक जाना है, तो एक बार तो 2 से 5 तक आप जो है वो रिवर्सिबल प्रोसेस से गए, एक बार 2 से 5 इरिवर्सिबल प्रोसेस से गए। वर्क डन कहां ज्यादा मिलेगा, कहां वर्क ज्यादा होगा, आपको यह बताना है। तो भैया जी देखो क्या same initial same final state तक अगर आप Isothermal process में रिवर्सिबल, अ, या इरिवर्सिबल और रिवर्सिबल जाते हैं, एरिया कहां ज्यादा मिलता है, यहां एरिया ज्यादा है, तो work done, the magnitude of work done will be greater than here, मतलब यहां ज्यादा होगा मैग्नीट्यूड। तो मैं कंक्लूजन यहां पर यह बोलूंगा, देखो कंक्लूजन फाइनली रिजल्ट ये ध्यान में रखना है, कंक्लूजन, ठीक है, क्योंकि कई बार जो है ना स्टेटमेंट आ जाता है डायरेक्टली और स्टेटमेंट पूछ लेता है, तो स्टेटमेंट जो है वो बहुत ही, मतलब स्टेटमेंट गलत होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, है ना। तो ये ग्राफ अगर दिमाग में है ना तो आप बहुत ही आसानी से जो है इसको कंपेयर कर पाओगे। कंक्लूजन ये है, नीट के छोरों और नीट के छोरियों, भाई कंक्लूजन जो है वो जो आपको ध्यान में रखना है पॉइंट ये है। और जब कभी जो है वो हमारे अक्सर, अ, पॉइंट या समझ में नहीं आता है सिस्टम, तो हम क्या कर लेते हैं, एक तरीका है हम याद कर लेते हैं। तो मेरे भाई चाहे तुम याद करो, चाहे तुम इसको रटो, चाहे घोटो, चाहे तुम जो यहाँ पर लिखवा लो, जैसे अमिताभ बच्चन ने लिखवाया था मेरा बाप चोर है, ठीक वैसे तुम्हें ये नहीं लिखवाना भाई, हाँ तुम्हें जो है ये लिखवा लेना है, जो कंक्लूजन है ये लिखवा लेना, और ज़्यादा भी मत लिखवाना, नहीं तो नीट के एग्जाम में बाहर हो जाओगे। इधर देखो जरा कि कंक्लूजन ये है कि W मैं ओनली मैग्नीट्यूड कंपेयर कर रहा हूं, ध्यान रखना, मैं विद साइन कंपैरिजन नहीं कर रहा हूं, है ना। तो एरिया ज्यादा कहां मिल रहा है, यहां ज्यादा मिल रहा है ना, तो W रिवर्सिबल एक्सपेंशन, ठीक है, will be more than W irreversible expansion, ठीक है, ठीक है। This is the final conclusion which you have to, you should have to remember, ठीक है। दिस इज फॉर आइसोथर्मल, ये आइसोथर्मल के लिए है, ठीक है। अब उधर आते हैं कि यहां पर जो है वो आपको मान लो सेम इनिशियल स्टेट और सेम फाइनल स्टेट से अब गैस को क्या करना है, कंप्रेस करना। मान लो पहले यहां पर वॉल्यूम था 5 लीटर, ठीक है, फिर जो है वो वॉल्यूम जो है वो मान लो अचानक से हो गया 2 लीटर। एक बार तो 5 से 2 आपने किया रिवर्सिबल प्रोसेस से, एक बार 5 से 2 किया इरिवर्सिबल प्रोसेस से। तो यहां पर हम ये बोलेंगे कि ज्यादा एरिया कहां मिल रहा है आपको, इरिवर्सिबल प्रोसेस में ज्यादा एरिया मिल रहा है, हम्म, तो यहां पर मैं बोलूंगा W, ठीक है, irreversible compression magnitude wise will be more than W reversible compression, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। यहां पर जो है वो आपको एरिया क्योंकि ज्यादा मिल रहा है, है ना, दीज बोथ, है ना, बोथ फॉर आप बोल सकते हो कि isothermal, for isothermal process, isothermal process. और कब लगेगा, when initial and final state are same, जब इनिशियल और फाइनल स्टेट दोनों की क्या हो, सेम हो, तब ये चीज लगेगी, तब ये चीज वैलिड होगी। क्लियर है बात? तो भैया ये है, this is all about isothermal process. इतना ही ध्यान में रखना है, बाकी इसमें और भी बहुत सारे अलग-अलग तरह के ग्राफ्स आते हैं, लेकिन हम उन पर अभी फोकस नहीं करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि नीट में जितना आता है ना हमने उतना ही हमें पढ़ना है, बाकी ज़्यादा डिटेल में हमें नहीं जाना है, ठीक है। तो ये तो हुई एक बात, ठीक है। इसको तो मैं कर रहा हूँ साफ, मिटा रहा हूँ, ये लो जी मैंने मिटा दिया, ठीक है। इसको आप नोट कर लेना अच्छे से, ढंग से समझ के बाद में नोट करना। तो this was all about isothermal process. एक क्वेश्चन इस पर हम कर लेते हैं कि आइसोथर्मल पर क्वेश्चन कैसे आता है, ठीक है। इसके बाद में हमारे पास एडियाबैटिक और साइक्लिक प्रोसेस जो है वो बचेगा, उसकी बात भी हम कर लेंगे। देखो जरा, हाँ जी, देखो कि एक क्वेश्चन मैं यहां पर लिखता हूं, 1 mole of an ideal gas is expands from 10 litre to 20 litre volume at 300 kelvin, ठीक है, एट 300 केल्विन। फिर आपको ये बोला है calculate, calculate delta E, delta H, Q and W, ठीक है, if this is W, if पहला process is reversible, तो भाई process अगर रिवर्सिबल हो तो कैलकुलेशन करनी है। सेकंड कि process is irreversible and expansion, expansion occurs, occurs against, against a constant external pressure of 1 ATM, ठीक है। तो expansion occurs constant external pressure of 1 ATM। देखो जरा कि क्या है <clears throat> भैया, आपको मैं एक चीज बता देता हूं कि जैसे नीट में क्वेश्चन आते हैं तो वैसे ज्यादातर बार process तो मेंशन होता है, क्या process दिया होता है कि process is reversible और इरिवर्सिबल, ये चीज क्वेश्चन में आपको मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन बहुत बार जो है वो क्वेश्चन में process नहीं दिया होता है, तो आपका पहला काम होता है कि process को आइडेंटिफाई करना। The first task is to identify the process, ठीक है। ध्यान रखना कि पहला काम process को आइडेंटिफाई करना, क्योंकि जो भी आप वर्क का फॉर्मूला लगाओगे या जो भी आप वर्क कैलकुलेट करोगे तो वर्क तो क्या एक पाथ फंक्शन है ना, तो अगर आपको पाथ के बारे में ही नहीं पता है तो आप कैसे वर्क कैलकुलेट करोगे, नहीं कर पाओगे ना। तो भैया पहला काम है आपका process को आइडेंटिफाई करना। एंड process is, ध्यान से देखो जरा इस क्वेश्चन में क्या लिखा है, इसने तो साफ दे दिया रिवर्सिबल इरिवर्सिबल दोनों है, ठीक है। और यहां पर देखो कि एट 300 केल्विन means the temperature is constant, ठीक। आप कहोगे कि सर इसमें तो ऐसा भी दे रखा है against constant external pressure of 1 ATM, बिल्कुल भैया इसमें ऐसा भी दे रखा है 1 एटीएम, लेकिन ध्यान रखना अगर कहीं टेम्परेचर और प्रेशर दोनों आप में आपको कहीं कंफ्यूजन हो कि यार प्रेशर भी कांस्टेंट हो रहा है टेम्परेचर भी कांस्टेंट हो रहा है, वहां आपको टेम्परेचर जो है उसको कांस्टेंट मानना है पहली बात तो, यानी कि उसको आइसोथर्मल मानना है। दूसरी बात, ये कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर है ना, ये लाइन लिखी जाती है इरिवर्सिबल process के लिए कि किसी, उम, क्वेश्चन में अगर कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर लिखा है तो this line is used for irreversible process, ठीक है। तो process is isothermal, isothermal process and first फर्स्ट रिवर्सिबल, ठीक है। पहले हम कैलकुलेशन करते हैं रिवर्सिबल के लिए, क्योंकि टेम्परेचर कांस्टेंट है तो डेल्टा ई की वैल्यू क्या रहेगी, जीरो, ΔH की वैल्यू क्या रहेगी, जीरो, क्योंकि दोनों के दोनों delta E delta H, N C V delta T, N C P delta T, और फिर जो है वो क्यू की वैल्यू इक्वल होगी माइनस डब्ल्यू के फर्स्ट लॉ से, तो अगर क्यू कैलकुलेट करना है तो भी डब्ल्यू कैलकुलेट करना पड़ेगा। और आपको पता है रिवर्सिबल प्रोसेस में W equal to minus two point three zero three N R T, और ये आ जाएगा log V two by V one. Clear है बात, ऐसा ही होगा रिलेशन। तो यहां से हम बोलेंगे W is equal to minus two point three zero three, N की वैल्यू वन, आर की वैल्यू twenty five by three, kelvin में मतलब जूल में हम कैलकुलेट करते हैं, तो ये थ्री हंड्रेड और ये आया लॉग ट्वेंटी बाय टेन। यही है ना कि भाई दस लीटर से बीस लीटर तक जो है वो आपने गैस को क्या करवा दिया, एक्सपेंड करवा दिया, तो ये कैंसिल हुआ, ये जाएगा हंड्रेड टाइम्स, ठीक है, minus two point three into twenty five hundred into zero point three, log two is point three zero, तो इसको जीरो पॉइंट थ्री ले लेते हैं और इसको हम सॉल्व करेंगे तो the work will be approximately, uh, seventeen twenty seven joule, है ना। आप एक बार इसको सॉल्व कर लेना, एग्जैक्टली uh, जो है वो मुझे आइडिया नहीं है, एक बार आप इसको सॉल्व कर लेना, थोड़ा ऊपर नीचे हो तो आप सही कर लेना, ठीक है ना। तो W की वैल्यू तो आ गई, और जो W होगा, W Q is equal to minus W, then the heat absorb will be plus seventeen twenty seven joule, ठीक है। तो ये हमारे पास चारों की वैल्यू Q आ गया, हमने W कैलकुलेट कर लिया, हमने जो है वो ΔH डेल्टा ई सारी चीजें बता दी है, ठीक। फिर इसके बाद में second is irreversible process. Irreversible process क्या भाई मान लो आइसोथर्मल इरिवर्सिबल प्रोसेस है, तो आइसोथर्मल इरिवर्सिबल के लिए हम क्या करेंगे, तो again temperature is constant, delta E is zero, चाहे रिवर्सिबल हो चाहे इरिवर्सिबल हो दोनों में ही, delta H is also zero, Q is equal to minus W, चाहे रिवर्सिबल हो चाहे इरिवर्सिबल, बस W में डिफरेंस आएगा ना कि W निकालने का तरीका बदल जाएगा। तो यहाँ W is equal to W होगा माइनस पी एक्सटर्नल और ये हो जाएगा V2 माइनस कितना V1, तो minus P external, P external is ये रहा वन एटी एम और वी टू ट्वेंटी टेन, तो ये आ जाएगा माइनस का दस, लेकिन answer will be in litre atmosphere, ये लीटर एटमॉस्फेयर में होगा, ठीक है। और फिर जो है वो यहाँ पर देखो W is equal to, आप देखोगे ऑलमोस्ट जो है वो one litre atmosphere equal to thousand के इक्वल होता है, तो सॉरी हंड्रेड के इक्वल होता है, हंड्रेड जूल के, या फिर वन जीरो वन पॉइंट थ्री अगर हम लें तो ये work done will be minus one zero one joule, one zero one three joule, because one litre atmosphere is equal to one zero one point three joule, ठीक है। This is work and the heat absorb will be plus 1013 joule, ठीक है। ये तो कन्वर्जन है जो मैं पहले भी बता चुका हूं, ये क्यों आया, ये W आया, ये हमारे पास डेल्टा H और ये डेल्टा E, ठीक है। तो ये था भैया isothermal, uh, reversible expansion, irreversible expansion. तो अभी मैंने कहा था ना, देखो जरा कि वर्क डन मैग्नीट्यूडली आपको वर्क डन ज्यादा कहां मिलेगा, रिवर्सिबल में आपको वर्क डन ज्यादा मिलेगा क्योंकि यहां एरिया ज्यादा मिलता है, ठीक है। तो भैया this was all about isothermal process. उम्मीद करते हैं चीजें आपके अच्छे से समझ में आई होगी। और ग्राफ वगैरह में हो सकता है आप नीट के बच्चे हैं तो ग्राफ वगैरह को समझने में थोड़ा सा जो तकलीफ हो सकती है, लेकिन भाई एक बार के लिए तकलीफ सहन कर लो, एक बार लेक्चर दोबारा देख लो, और कहीं पर भी कोई डाउट आए तो उसके लिए पूरी जी जान लगाओ, समझने की कोशिश करो, एनसीईआरटी उठा के देखो, ठीक है, और खूब क्वेश्चन प्रैक्टिस करो। अब हमारे पास दो और प्रोसेस बाकी है, एडियाबैटिक और साइक्लिक, ये दोनों हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। तो उम्मीद करते हैं क्लास आपको अच्छी लगी होगी, और भाई यहाँ से हम कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें, खूब पढ़े खूब बढ़े। Thank you.